हुआ हेलो फ्रेंड्स में अपका स्वागत है आई देखिए हम यह क्रोशिय से जैकेट बनाएंगे जैकेट को भूल देख लिए आपने कितनी लगी है तीन सो ग्राम के करीब मेरी भूल लगी है और इसके लिए जो मैंने क्रोशिय हुख लिया है थ्री एमेम है यह के ग्यारा नंबर थ्री एमेम है और मैं आपको यह जैकेट दिखा देती हूं यहाँ पर एक बात आप देखिए मैंने यहाँ पर बटन होल भी रखे हैं काफी देर से डिमांड थी कि मैं बटन पत्टी में बटन होल रखना बताए तो यहाँ पर मैंने सारी में बटन होल भी रखे है तो अम मैं आपको जैकेट को मैसर करके दिखा देती हूँ यह देखिए 18 18 18 18 मतलर टोटर डाउंड इसका 36 हो गया 36 तो यह 36 चैस साइज वालों को आएगी अगर आप इसको थोड़ा सा भी इस तरह से खींचेंगे देखिए हलका साही मैंने अभी टच किया है तो यहीं देखिए 19 19 पे चला गया तो यह 38 चैस वालों को भी आएगी पूरा इस कारण 38 हो गया तो यह जो जैकेट है मैंने 36 और 38 दोनों चैस साइज के लिए बनाई है लेकिन इस मैसरमें चार्ट को देखके आप इसे किसी भी चैस साइज मैं बना सकते हैं इसके बनाया है उसके आगे टूटोरियल लिखा है चार्ट को और जो टोटल लेंथ है इसकी यहां से लेके यह नीचे तक यह 24.5 इंच है साड़ी चोबिस इंच आम होल है जो मैं आपको मैंसल करके ही दिखा देखती हूं जो इसका आम होल त्यार आम होल है यह मैंने इसलिए आपको बताया है अगर आपको आम होल छोटा चाहिए तो मैंने यह 20 रो बनाई थी तो आप 18 रो बना सकते हैं 18 आप चाहिए तो यहां पर पॉकेट भी लगा सकते हैं इसके जितने भी पार्ट्स हों के उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी और मेरे चैनल पर पहले से भी बहुत सारी जैकट की वीडियो है उनकी मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है उस प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आप कोई और जैकट बनाना चाहते हैं इसके बैक साइड और यहां पर देखिए हमने इसे पूरा राउंड में बनाया है यहां पर आपको साइड में कहीं पर भी स्टिचिंग की देखिए स्टिचिंग लाइन नहीं देखे की तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो यहां पर देखिए 191 मैंने चेन बना ली 191 तो टोटल मैंने जो अभी चेन ली है 191 है 191 अब इसके बाद देखिए जो साइड में तीन चेन लेते हैं वो भी मैंने पीच में इंक्लूड की हैं तो अब हमने चेन नहीं लेनी सिर्फ 191 बनानी है उसके बाद धगा लिया हमने यह एक और दो और तीन स्किप की फोर्थ म हमने डबल कोशिय किया है फिर नेक्स्ट में बनाया है स्टार्ट में यहां पर हम बटन पट्टी रखेंगे साथ डबल कोशिय हमने बटन पट्टी के रखने हैं तो उसमें हमने छे डबल कोशिय बनाने है और साइड में जो तीन की चेन होती है वो हमारा साथ मां डबल यह जो हमारी 3 की चेन है इसको हम एक डबल कोश्य काउंट करते हैं तो इसको मिला कर फिर काउंट कीजिए एक दो तीन चार पांच छे साथ हमारे डबल कोश्य बन गए सेवन तो यह तो हमारे बटन पर टीके हैं इनको हमने पैटरन में तूड नहीं करना यहां पर मैंने एक मारकर लगा दिया इसके बाद जो हम बनाएंगे वह हमारा पैटर रहेगा इस चेन में मैंने डबल कोश्य बनाया है उसमें मैंने मारकर लगा दिया अब इसके बाद दिकिए हमने तीन लेने हैं अब हम पैटर्न स्टार्ट करेंगे जो हमने जकट के उपर बनाना है तीन मैंने यहां पर डबल कोश्य बनाए इस चेन में हमारा बना हुआ है यह मारकर मैं यहां से निकाल के यह सेवंथ के उपर लगा देती हूं देखिए एक दो तीन चार पांच छे और यह साथ सेवन होगे उसके बाद एक और दो और तीन तीन बना लिया मैंने डबल कोश्य इसके बाद हमने एक चेन ली धगा लिया एक चेन स्किप करेंगे नेक्स में डबल कोश्य करेंगे फिर नेक्स्ट में बनाया फिर नेक्स्ट में बनाया फिर नेक्स्ट में बनाया पांच यहां पर हमने डबल कोश्य बनाए एक दो तीन चार पांच एक चेन ली एक चेन स्किप करेंगे नेक्स्ट में डबल कोश्य करेंगे पिर यहां पर हम पांच डबल कोश्य बना एक दो तीन चार पांच फिर एक चेन ली फिर एक चेन स्किप की फिर नेक्स्ट में डबल कुशिया किया फिर यहां पर हम पांच बना लेंगे रो को इसी तरह से कंप्लीट करेंगे इस तरह से तो कंप्लीट करके हम यहां तक आएंगे तो रो देखिए कंप्लीट हो गई पांच पांच छोड़कर हमने एक दो तीन चार पांच उसके बाद चेन स्किप की है एक चेन ली है शुरू में देखिए यहां पर साथ हमारे बटन पट्टी के थे रहे तो इनको हमने कांट नहीं किया उसके बाद एक दो तीन है हमारे पैट्रं के इसी तरह से हमारे पास यह तीन हमने बनाए यहां पर जैसे यहां पर लगा देती हूं ताकि आपको पता चले यह हमारा पैटरन के स्टिच है तो अब साथ बनाने हैं बटन पट्टी के कि एक कि दो कि तीन कि तीन बनाई हमने उसके बाद एक चेन ली यहां पर हम बटन होल भी रखेंगे एक चेन स्किप करेंगे कि तीन हमने फिर से बनाई मतलब यह साथ हमारे बटन पट्टी के हैं कि एक तो तीन और एक इसके उपर बनेगा चार पांच छे साथ कि तीन लिए देकि बिल्कुल सेम हमने बनाया है दोनों साइट कि बटन पट्टी वाले बना लेंगे पहले बिल्कुल स्टाट वाले के ऊपर नहीं बनाएंगे इसमें हमारे यह तीन की चेन कांट होती है तो यहां नहीं बनाना, next में बनाएंगे साथ बनाने है, एक बनाया, double crochet यह दो, अब यह दिखे होल है, इसके उपर भी बनाएंगे यह जो हमारी chain है, chain को उठाएंगे यहां center में, hole में नहीं बनाना जो उपर chain है, chain को इस तरह से लेंगे तीन, चार, पाज यह दिखे, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, डबल कोशिया बनाएंगे एक हमारा पास chain है, तो टोटर यह साथ हो गए तो अब इसके बाद हमने pattern स्टार्ट करना है, यह दिखे, यह हमारा पहला stitch है, यह तीन stitch हमारे pattern के है तो जो हमारा यह पहला stitch है, इसके उपर हम front post करेंगे देखे, इस तरह से इस उठाया front post किया, फिर धागा लिया, यह जो hole है, इसमें हम डबल कोशिया बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, शिक्स डबल कोशिया किये इस तरह से, इसके बाद फिर से हमने धागा लिया, यह हमारे पांच है पांच में से जो center वाला है, मतलब thirds, एक, दो, तीन, थर्ड वाले को इस तरह से उठाएंगे पूरे स्टिच को यहां पर फ्रेंट पोस्ट डबल कोशिया करेंगे, इस तरह से, फिर इसके बाद होल में बनाएंगे, छे डबल कोशिये, एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे, छे डबल कोशिये किये, इसके बाद फिर से यह पांच है, इनमें जो center वाला स्टिच है, इसे इस तरह से उठाया, फ्रेंट पोस्ट किया, फिर यहां पर 6 बनेंगे, डबल कोशिये, तो रो को इसी तरह से complete करेंगे, तो रो देखिये, complete कर ली मैंने, बिल्कुल उसी तरह से हमने बनाया है, लास्ट में जैसे हमने शुरू में बनाया है, एक, दो, तीन, चार, पा पोस्ट किया है, उसके बाद एक और दो स्किप करके, होल में 6 बनाए है, तो सेम इसी तरह से हम बनाएंगे, इसके बना लिए हमने, इसके बाद एक और दो स्किप करेंगे, एक, दो छोड के, थर्ड वाले में हमने, फ्रेंट पोस्ट किया, और इसके बाद हमाद पास साथ साथ बटन पड़ते के हैं इनके उपर साथ टुबल कुश्चे बना लेंगे एक दो तेन चार पांच चे उझे जो तीन की चेन है इसके उपर बनाया थर्ड चेन में तो फ्रंट पोस्ट के बाद हमने साथ बना लिए स्टिच सेबन वक को टर्न करेंगे फिर से हम साथ बना लेंगे बटन बट्टी वाले में नहीं बनेगा नेक्स्ट में बनेगा हर बार हमने फ्रस्ट वाले स्टिच के उपर नहीं बनाना क्योंकि उसके उपर तीन के चेन आजाती है उसको हम एक डवल कुश्य अकाउंट करते हैं जो तीन चेन लेते हैं शुरू में हुई है कि एक दो तीन चारंद ची और साथ यह हमारे बटन पे साइब तीके, इसके बाद अब हमने पैटर मिना ए धागा लिया इसके बाद इसके भर देखें यहां पर मैं पास ये फ्रेंट फोस्ट है धागा लिया है यह हमारा बैक साइड से उठाना है, ऐसे करके, तो इसको हम बैक पोस्ट करते हैं, बैक पोस्ट डबल कोशे, तो अब हमारे पार ये चे हैं डबल कोशे, चे में से पहले वाले के उपर हमने ध्यान से देखिए, पहले वाले के उपर हमने डबल कोशे किया, सेकिंड वाले के उपर डब बलकूश्य बनाए यहां टॉठल मैंने यहां पर दोड्वलकूश्य एक चेन फिसलों को इसको करेंगे यहां हम नहीं बनाएंगे इसका हमें जोडेंगे इसके वाइं thr फ्रेंट पोस्ट है देखी है सिक्षत वाले को छोड दिया इसके बाद यह फ्रन पोस्ट की चेंड है इस फ्रन फॉआ से बैक साइट साहिए हम्ने लिया बैक पोर्ट यहांपर डबलकुषिया किया फिर इसके बासम आरो पस छहे हैं पहले वाले के उपर बनाया है कि सेकंड्ड वाले के उपर बनाया है एक चेंघ किप करेंगे कि इस तरह से हुआ जै-ल्य तार रहसे है तरी स्य पांच नहीं पर दो का सब्सक्रांद ये finalement के उपर बनाया है हमारे 5 इसमें से use Oliver अभ यह देखिए हमारे पास सिक्स्स स्टिच है है कि cuc यह हमारा सिक्स डवल कशिया है जो इसकी यह jean है इसको skip करेंगे छिसके वारे से हमारी fill पोस्ट जो डवल को爸 जिसको हमने इस तरह से back साइट से उठाया है इसके उपर बैक पोस्ट किया तो इस तरह से हमने यह रोग कंपलीट करनी है छे में से हमने पहले पांच स्टिच यूज करने है शिक्स वाले को स्किप करेंगे दो चेंग एक चेंग करेंगे नेक्स्ट में फिर हमने नेक्स्ट में बनाया इसके बाद 6 वाला यह जो हमारे डबल कुशिया है इसकी यह चेन है इसको स्किप करेंगे यह हमारा आगे इसको इस तरह से बैक पोस्ट की तरह हमने उठाया अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहां पर हमारी दो चेन चूट जाती है एक तो हमारी यह डबल कुशिय की चेन है वो चूट गई एक हमारी जो यह जो फ्रन पोस्ट है उसकी यहां पर आपको चेन दिखेगी लेकिन उ के और वनाया फिर एक चेन ली एक जो स्किप कि फिन नेक्स्ट के ऊपर वनाया यह हमारा कोशिया है yelling यह सिक्थ ही को इसकी को स्किप करेंगे आगे यह फ्रेंट पोस्टत इस तरह से तो रो को इस तरह से हमने कंप्लीट करने है कंप्लीट करके कि लास तक जाएंगे कि भी यहां है जिए हमारे पास चेग्षा नियुक्स के वो मेने बुछ shred कर लिए आ हमारा स्टिच है बैक पोस्ट करेंगे इस साड़ से उठाएंगे तो यह हमारा पैट्रन का लास्ट स्टिच है इसके बाद देखिए साथ हमारे पास बटन पट्टी के रहते हैं तो यह साथ के उपर साथ बना लेंगे एक दो बाकी के भी बनाएंगे वाक को टर्न करेंगे फिर से साथ के उपर साथ बनाएंगे यह हमने तीन बनाए फर्स्ट वाले के उपर नहीं बनेगा एक दो तीन चाहर पांच छे साथ साथ हमने बटन पट्टी वाले बना लिए इसके बाद मारा पैटर्न यहां से स्टार्ट होता है यह देखिए धगा लिया यह मारा फ्रेंट पोस्ट है जब भी हम फ्रेंट पोस्ट बनाएंगे थोड़ा साम स्टिच लंबा रखेंगे ज होल में जब हम यह फ्रेंट पोस्ट बनाते हैं उसके बाद दो स्किप होते हैं फिर यह होल आता है होल में फिर से छे बनाएंगे दो तेन चार पांच छे एक दो तीन चार पांच छे बनाएं इसके बाद यह हमारे पास फ्रेंट पोस्ट है दो यह स्किप करेंगे फ्रेंट पोस्ट को लेंगे फ्रेंट पोस्ट वाल स्टिच जो है यह इस तरह से थोड़ा लंबा रखेंगे इसके बाद दिखिए फिर से ए एक और दो skip करेंगे hole में 6 डबलकुशे करेंगे और ये 6 सिक्स बना लिए फिर देखिए एक और दो skip करेंगे ये हमारे पर front post है इसको हमने इसके वपर front post किया इस तरह से याया है तो wo complete करेंगे यहां पर छहें बनेंगे मार हम यहां तक आएंगे 병 कर ली मैंने इस तरह से बनी है बिल्कुल सेम रो है कि में साथ गतुके च्रती सबस्में लाएंडे हमने साथ लूँबबरबश्य इससे करना है यह इस तरह इसके वाब हमने 7 बटनपटके बनाने है तो मैं यहां तक बनाऊं की यहां से बना के फिर आपको दिखाते हूं इस साइट से साथ बना लिए हम इने बटन पट्टी के अभी देखे एक दो तीन चार पांच फिफ्थ रो मेरी स्टार्ट है साथ बटन पट्टी के बनाने के बाद यह हमने बैक पोस्ट करना है इस स्टिच के उपर जिस स्टिच को हम इस साथ से फ्रेंट पोस्ट बनाते हैं रोंग साथ से यह हमारी रोंग साथ है यह वले छे छे स्टिच आप देखे तो यह यहां से इन स्टिच को देखेंगे तो यह सीधे स्टिच दिखाई देते हैं यह हमारी राइट साथ है जिस साथ हमारा फ्रेंट प बनाएंगे जो हमारी wrong side है वहाँ पर हमने इसे back post की तरह stitch को लेना है बैक पोस्ट किया है सेम यह वाली row repeat करेंगे एक दो तीन थार्ड वाली जो हमारी row है वह हम repeat करेंगे यह छे हैं हमारे पास first वाले के उपर हमने बनाया फिर second वाले के उपर बनाया फिर एक chain ली, एक chain skip की, फिर next में double crochet किया, फिर next में double crochet किया, इसके बदिके यह हमारा back post है, back post की तरह हमने इसके उपर बना लिया, फिर यह हमारे पार 6 स्टिच है पहले वाले के उपर एक डबल कोशिया फिर सेकिंड वाले के उपर सेकिंड वाला डबल कोशिया फिर एक चेंड ली एक चेंड स्किप करेंगे इसमें डबल कुश्या किया फिर नेक्स्ट में किया है इसके बाद दीए यह हमारा six stitch है इसकी chain रहती है इसको skip करेंगे यह हमारा जो friend post है इस साइड से देखे यह back post देखता है इसे बैक पोस्ट की तरह ही उठाना है बैक पूस्ट किया तो इसके अब फिर से उसी तरह से बनाएंगे इस तरह से यह रो आएगी कुम्प्लीट करेंगे तो रो देखें कुम्प्लीट कर ली देखें एक दो यह थर्ड वल स्किप की फोर्थ और फिफ्थ यह सिक्स हमारा जो डबल कुश्य है इसको स्किप किया इसके बाद जो नेक्स्ट है यह यहां पर हमने बैक पोस्ट किया यह हमारा लास्ट स्टिच है पैटरन का अब इसके देखें साथ रहते हैं बटन पट्टी के साथ बना लेंगे करें करेंगे तो इसी तरह से यह पैटरन आकर रिपीट होता जाएगा फिर साथ बनाएंगे बटन पट्टी के शआथ बना लिए इसके वाद यह फ्रेंट पोस्ट है इसके उपर हमने फ्रेंट पोस्ट करना है इसके बाद यह दो किप करेंगे होल में छे बनाएंगे डबल कोशिय है एक दो तेन चार पांच यह हमारा फ्रेंट पोस्ट है इसके बाद छे हमारे पास यह डबल कोशिय है फिर हमने यह फ्रेंट किया है और यहाँ पर छे बनेंगे डबल कोशे आगये मैं कि रोख को कंप्लीट करेंगे तो रोख एक रोख लोख बनाने के बाद हमने पुर्ण पोस्ट को लेकर फ्रेंट हो जाता है इसके बात इसlarda कर दो एवक अब जैकर बना लेंगे वह को टर्न करेंगे साथ टेबल कुशे बनाएंगे देखे साथ बना लिए बैक पोस्ट की है देखे यह हमारी रोंग साइड है रोंग साइड से हम जो यह फ्रेंट पोस्ट बैक पोस्ट है इसे बैक पोस्ट की तरह बनाते है अब यह चे है चे के उपर हमने फर्स्ट और सेकेंड वाले के उपर बनाया फिर एक chain ली, एक chain skip की next के उपर बनाया, same row repeat की है, तो इस तरह से ये row वही वही repeat होती जाएगी, ये six वाले को छोड़ देंगे, skip किया उसे, यहाँ पर हमने back post किया, फिर उसे इसके उपर बनेंगे, row को complete करके end तक जाएगे, फिर ये देखिए six वाले को छोड़ देंगे, back post करेंगे, तो complete करेंगे, तो row देखिए complete कर ली मैंने, यहाँ पर हमने button hole रखा है, इसके बाद देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे row बन गी हमारी, बीना button hole के, अब ये seventh row है, इसमें हम फिर से button hole बनाएंगे, देखिए first वाले के उपर हमारी ये नहीं बनेगी, second वाले के उपर हमने double crochet बनाया, ये एक, ये दो, और ये तीन, तीन के बाद हमने button hole बनाना है, एक chain लेंगे, एक chain skip करेंगे, फिर next के उपर बनाया, साथ हमने रखे है, ती इस साइड रहेंगे, तीन साइड रहेंगे, बीच में button hole का button hole रहेगा, ये hole है, इसके बाद, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और seventh में हमने बनाया, इसके बाद वही pattern वही है, ये मैंने आपको दो, तिन रोज जादा आपको बना के बताई है, ताकि button hole में आपको बता स सकू, कि छे के बाद मैंने बनाया है, अगर आप button कम रखना चाहते हैं, तो आप साथ के बाद भी button hole बना सकते हैं, आठवे में, इसके बाद, जब हम वापीस आएंगे, यहां पर मैं आपको बता देती हूँ, जब हम वापीस आएंगे, तब हमने ये किस तरह से बनाना है, अब देखिए, ये एक और दो, और ये जो हमारा hole है, इसके उपर जो chain है, यहां पर हमने बनाना है, हमने hole में नहीं बनाया है, chain के उपर बनाया है, उसके बाद, यह मैंने आपको इसलिए बताया है, क्योंकि आगे से वही है, वही रिपीट करने का कोई फायदा नहीं है, यह देखिए, तीन रहेंगे, तीन रहेंगे, जो सेंटर पर स्टिच है, उसमें हमने डबल कोशे बना दिया, तो साथ, यह साथ थे हमारे बटन पर टिके, इसके से आगे बनता जाएगा, यह मैंने बस आपको यह बताया है, कि स्टिच को हमने किस तरह से उठाना है, तो अब देखिए, इस तरह से यह आएगा, तो अब आप थोड़ा सा पैटरन को समझ ले, इसके आगे इसी तरह से बनता जाएगा, आम होल तक बनाएंगे, तो यहां साइन पर देखिए, यह हमारी ब harvest बास पर पनी ले उसके वाहां यह 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 है हमारे पैटरन फ्रेंट में इस साइड भी देखिए, एक दो तीन चार पांचे साथ हमारे इस साइड फ्रेंट में है तो साथ और साथ चोदा बीच में देखिए एक पैटरन जितनी यह बटर पट्टी आती है तो यह 15 के क्रीब फंडरा हो जाते है जैसे साथ और साथ और एक यह हो गया 15 तो उस हीसाब से मैंने वैकसाइड में फंडरा रखे हैं एक दो तीन Six 27 शैट नो दस ग्यारा बारह सेरा चोदा पंद्रा फिफ्टीन तो टोटल जो मेरे पास पैटरन है यह 7 यहाँ पर है हैं यहां पर है तो यह 14 हो गए और 15 जो है बैक साइड है तो हम प्रेंट पोस्ट बनाते हैं उसके बाद 1 और 2 डबल बनाते हैं फिर 2 और प्रेंट तो इतना हमारा एक पैटर्न है छे और चेंड से यह एक पैटर्न कंप्लीछ होता है जो हमने शुरू में चेन बनाई है देखिए एक में हमने फ्रेंट पोस्ट किया फिर दो डबर कोश्य तो यह तीन स्टिच होगे एक हमने स्कीप किया यह चांस्ट इच ओ गए यह पांच यह जह फिर देखेंगे फिर यह च्छे तो मैंने यह पैटर्म बनाए है ज्यागे के मृटिपल के हिसाब से तो आगे हम इसे कंपलीट करेंगे तो आप होल तक मैं आपको कंपलीट करके दिखाते हूं तो आम होल तक देखिए जैकट को मैंने कम्प्लीट कर लिया है अभी जो मैंने इसकी लेंद रखी है पंदरा इंच है 15 इंच तो अब हम यहाँ पर आम होल डिक्रीज करेंगे देखें शुरू में हमने एक बटन होल बिल्कुल स्टार्ट में रखा है उसके बाद देखे 1,2,3,4,5,6, के बाद 7 जार्ट में है तो टोटल मैंने देखे एक, दो, तीन, चार, 5, और 6 बटन होल बनाए है इसके बाद अभी मैं डेक्री स्टार्ट करूंगे तो यहां पर देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ यह सेवंथ हमारा पेटरन है यह जो फ्रेंट पोस्ट है यहां पर मैंने मारकर लगा लिया है आप दूसरी साइट देखे एक दो 3,4,5,6,7 और यह जो फ्रन्ट पोस्ट है इसके ओपर मार् कर लगा लिया तो 7 यहाँ पर है 7 यहाँ पर है 14 होके फ्रन्ट साइट मैंने 14 है बैक साइट देखे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा बैक साइड ये मेरे पास 15 है पंदरा अब यहाँ पर हम फंदे डिक्रीज करेंगे तो अब हम नेक की और आम वोले की डिक्रीज बनाएंगे और यह दिखे ज़कट को जब आप पहनें गें तो यह यह यलो मारकर वाले साइड है यह आपकी लेफ्ट साइड आएगए तो left side की हम फंदे पहले decrease करेंगे wrong side है हम decrease मैंने wrong side से start की है यह दिखें यह हमारी wrong side है neck वली side है हम यह first वले में नहीं बनेगा next में बनेगा जो 7 हमारे पट्टी के है वो फंदे हम बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, चेस, साथ साथ बनाने के बाद देखें यह जो हमारा पट्टी के साथ जो हमारा यह front post की रो चलती है इसे हमने पट्टी के साथ हर बार बनाना है तो पहले हमने इसको हमने decrease नहीं करना बिलकुर शुरू में है जो तो साथ स्टीच के बाद मैंने front post बना लिया इसके बाद देखें यह हमारे पास 6 स्टीच है तो फर्स्ट, सेकिंड और थर्ड तीन को छोड़ दिया उसके बाद जो तीन है मेरे पास उनके उपर एक टबल कुशिय करेंगे इस तरह से तो नेक वाली साइड हमने तीन स्टीच डिक्रीज कर दिये तीन हमने बनाए है बस इसके बाद मारा पैटर वही रहेगा यह front post के उपर जो इस साइड से यह front post होता है इस साइड से यह back post है तो back post किये जब हम यह back post बनाते हैं उसके बाद हम next यह दो के उपर बनाते हैं डबल कोशिया एक फिर next वाले के उपर दो फिर बीच में एक चेन एक चेन स्किप की बाद की पैटरन वही रहेगा इसके बाद यह front post है front post के उपर मैंने back post किया wrong side से back post होगा और right side से हम front post बनाएंगे मतलब back side से हमने ऐसे उठाया है तो यह back post बना wrong side से तो अब यह इसी तरह से बना कर हम यहां तक आएंगे यह हमारा marker है तो यह वाला हम पूरा एक pattern decrease करतेंगे और यह वाला जो pattern है इसके उपर जैसे हमने यह पट्टी बनाई है तो इसके उपर second वाले एक pattern और यह second pattern इसके उपर यह पट्टी बनेगी तो मैं यहां तक बना कर आऊंगे यह दो छोड़ दूँगे यहां तक बना कर आगे हम यह एक pattern और यह दो दो pattern रहते हैं मेरे पास अभी देखे हैं मैंने यह जो 6 stitch है इनके उपर 1, 2 और 3, 4 stitch बने हैं इसके बाद हमने यह जो बैक पोस्ट है इसके उपर बैक पोस्ट किया अब यह जो हमारे पास 6 stitch है इनके उपर हम 6 stitch बनाएंगे पट्टी के जैसे हमारी नेक वाली साइट पट्टी रहेगी उसी तरह से यहां पर भी हम पट्टी बनाएंगे अगर आपने यहां पट्टी नहीं बनाने तो आप यहां पर किनारी भी बना सकते हैं फिर आपने यहां तक पैटर्न बनाना है यह जो हमने बनाया है सारा फिर यही चीज यहां पर भी बनेगे अगर आपने यहां पर पट्टी नहीं रखने तो यह देखे यह हमारा बैक पोस्ट था उसके बाद एक दो तीन चार पांच छे स्टिच मैंने बना लिए यहां पर हमने साथ की पट्टी रखी है लेकिन आम होल वाली साइड मैंने चे की पट्टी रखी है आप चाहे तो साथ की भी रख सकते हैं अगर साथ की रखनी है तो यह जो एक वारा बैक पोस्ट है इसके उपर भी डबल कुश्य कर सकते हैं तो यहीं से हम टरन लेंगे यह हमारा जो है आम होल वाली साइड हमारे डिक्रीज के लिए एक पैटर्न बच गया तो आम होल वाली साइड वस जितने मैंने फंदे डिक्रीज करने है एक ही बार में कर दिये अब हर बार यहां पर हम छे बनाएंगे पट्टे के एक दो तीन चार पांच से इसके बार यह फ्रेंट पोस्ट किया है उसके बार पैटर्न वही है यहां पर बनाएंगे फिर फ्रेंट पोस्ट करेंगे तो यहां तक मैं बना के आऊंगे छे बनाने के बाद यह हमने फ्रेंट पोस्ट किया फिर छे बनाएं फ्रेंट पोस्ट यह जो चे डबल कोशिय वाली रू है यह हम हमेशा राइट साइड से बनाते हैं रॉंग साइड से हम यह पांच डबल कोशिय वाली रू बनाते हैं चार वाली एक दो तीन चार तो नेकवली साइड आके हम फ्रेंट पोस्ट के उपर फ्रेंट पोस्ट किया है रॉंग साइड से हमने तीन स्टिच डिक्रीज किये थे राइट साइड है हम तो राइट साइड से हमने कोई भी स्टिच डिक्रीज नहीं करना इन तीन के उपर तीन बना लेंगे जब भी हम decrease करेंगे नेक वली side तो wrong side से हमने decrease करना है मतलब jacket के ulti side से सीधी side से हमने कोई stitch decrease नहीं करना नेक वली side अब इसके बाद हर बार ये साथ के साथ ये जो हमारी front post की रूह है ये भी बनेगी इसके बार ये साथ बना लेंगे पट्टी के इस तरह से आई है ये साथ बना लेंगे पट्टी के एक दो तीन चार पांच छे साथ बैक पोस्ट के है तो अब हम wrong side है जैकट के उल्टी side तो ये जो हमारी तीन स्टिच है देखे यहाँ पर हमने तीन चोड़े थे अब ये वाले तीन चोड़ देंगे तो अभी हमने देखे ये back post किया है एक दो तीन चोड़ देंगे तो ये वाला fourth stitch हमारा back post का है फिर से back post परेंगे मतलब दो back post मारे अब कठे आए एक शुरू वाला और एक ये वाला तो इसके बाद pattern रही है ये जो 6 होते हैं हमारे पास stitch इन के उपर हम wrong side से उल्टी side से हम 4 बनाते हैं मतलब पहले वाले के उपर बनाते हैं ये second वाले stitch के उपर बनाते हैं इसके बाद हम chain लेते हैं एक को skip करते हैं फिर ये हमारा third double crochet और ये हमारा fourth double crochet एक, दो, तीन, चार बनाते हैं एक को हम skip कर देते हैं छे में से एक हमने यहाँ skip कर दिया एक हमने यहाँ skip कर दिया तो 4 double crochet बनते हैं हमारे 6 की कली के उपर देखें फिर से lock फिरर्थ to p कुर्षियक एक फिर नेक्स्ट में यह दो बनेभी एक चैन लिए एक चैन意 Bisकी यह हमारा द सो इसको इसको छिप करते हैं बैकपोष्ट बनाते हैं आए यहां तक पना लेंगे अएई कि यह हमार्ड़ गरा pone admit दो तीन चार इसके बाद बैक पोस्ट किया है उसके बाद मैंने छे बनाई पट्टी के तो यह मारी थार्ड रो कंप्लीट हो गई फूर्थ रो हम पर स्टार्ट करेंगे डिक्रीज की तो आम होल वाली साइट तो देखें वही है हर बार बनाना तो आगे से फिर मैं आपको नेक वाली साइट ही बताऊंगे यह देखें हर बार इसी तरह से बनेगा यह हमने छे बनाए फिर यह हम पर फ्रेंट साइट से हमने राइट साइट से हमने यह फ्रेंट पोस्ट किया उसके बाद यहां पर छे बनेंगे तो यहां तक मैं बना किया होगी यह जो फ्रेंट पोस्ट है दो हमने हैं है ह्नास्ट रो में हमने यह तीन स्ट्च डिक्रीज किए थे gusta पर देखिए यह चे बनाने के बाद हमने इस फ्रेंट पोस्ट को लेकर बनाया . फिर हमने next परा front post लिया है right side से मैंने आपका बताया है यह jacket की right side है मतलब सीधी side इस side से हम को stitch decrease नहीं करते मतलब यहाँ पर हमने यह wrong side से हमने stitch decrease किये थे तो यहाँ पर हमारे पास दो back post थे दो इकठे हैं तो इन दो back post के उपर हमने right side से दो front post किये क्योंकि इस row में हमने कोई decrease नहीं करना इसके बाद हम साथ बनाएंगे पट्टी के जैसे हमने stitch wrong side से बनाए होते हैं neckly side तो उसी तरह से same हमने right side से भी उसी तरह से बनाने है neckly side यहाँ पर देखिए यहाँ पर दो हमारे पास back post थे अब हमने उसके उपर दो front post किये तो अब हम wrong side जाएंगे फिर वहाँ पर हम stitch decrease करेंगे लेकिन इस बाद जो हमने सिर्फ decrease करना है सिर्फ यह एक stitch decrease करना है यह जो हमारा front post है अभी देखिए हमारा जो एक करके यह 6 stitch थे यहाँ पर 3 हमने एक बाद क्रीज किये तीन हमने दूसरी बाद क्रीज किये तो अब हमारे पास यह एक front post रहता है अब wrong side से हमने सिर्फ यह वाला एक front post decrease करना है यह हमने सिर्फ इसलिए किया है ताकि एक दफन से हमारे फंद यहाँ पर decrease ना हो जाए तीन तीन क्योंकि हमने एक अठ्थे डिक्रीज किये हैं तीन हमने बनाए साथ बना लेंगे पट्टी के कि इस बार हमने सिर्फ एक जो हमारा front post है उसको डिक्रीज करना है एक दो तीन चार पांच छे साथ इसके बाद मैंने आपको बताया है एक यह जो हमारा back post होता है रोंग side से यह हमेशा बनेगा पट्टी के साथ वाला अब यह वाला एक back post हमने decrease करना है और कुछ नहीं करना इसके बाद हमने यह देखे इस side से मैं आपको दिखाती हूँ दो हमारे पास यह front post है इस side से पहले वाले के उपर हमने बना लिया यह second वाला हमने skip करना है इसके बाद हम यहां पर बनाएंगे तो इस बार सिर्फ हमने एक stitch decrease किया इसको छोड़ देके next में बनाएंगे यह 6 के उपर हम जो 4 double crochet बनाते हैं वो बनाएंगे एक बनाया यह दूसरा बनाया एक chain ली एक skip की यह 3rd बनाया और यह 4th बनाया इसके बाद यह वाला हम stitch skip करते हैं यहां पर back post किया तो अब हम यहां तक जाएंगे complete कर लिया है और right side आ गए अभी देखिए यह wrong side देखिए अभी हमने जो यह एक बनाया है साथ के साथ एक हमने back post किया था अब जब हम right side आएंगे तो कोई stitch decrease नहीं करना मैंने आपके बताया है right side से नहीं decrease करना तो यहां पर 6 बनेंगे यहां से बनाकर यहां तक आएंगे यहां चे बना लेंगे नेक वाली side आ गए हम चे बना लिए मैंने stitch तो मैंने आपको बताया यहां पर कोई decrease नहीं करना चे बनाए है इसके बाद यह जो हमारा front post है इसके उपर मैंने front post किया बिल्कुल सेम जो हमने back side बनाए थे सेम उसी तरह से बनाए है कोई stitch decrease नहीं किया और राइट साइड से रॉंग साइड जाएंगे फिर से हम स्टिच डिक्रीज करेंगे कि अब है अब यह आप देखेंगे तो एक हमारा यह पूरा पैट्रन यहां पर डिक्रीज हो गया है यहां पर हमने तीन स्टिच डिक्रीज किया है यह दिखें यह तीन डिक्रीज किया है फिर सेम बनाए फिर हमने तीन डिक्रीज किया है उसके बाद हमने यह एक डिक्रीज किया है यह वाला जो एक स्टिच है यहां पर हमने नहीं बनाया तो इसी तरह से यह नेक्स वाला हमन बना लिया पट्टी के और एक मैंने बैक पोस्ट बना लिया इसके बाद उसी तरह से एक दो तीन हम स्किप करेंगे यह वाला पैटरन हमने डिक्रीज करना स्टार्ट किया है सेकिन्ड एक बार मैं आपको पूरा पैटरन फिर से डिक्रीज करना बता देती हूं ताकि आपको कोई confusion ना रहे इसके बाद हमारा वही pattern है यहाँ पर जो 6 stitch है इनके उपर 4 बना लेंगे तो अब हम यहाँ तक आएंगे यहाँ से जाकर फिर यहाँ से बनाते हुए फिर मैं आपको neck के पास आके दिखाऊंगे फिर से देखिए हम neck वाली side आ गए तो right side है right side से हम कोई stitch decrease नहीं करते यहाँ पर देखिए हमने front post किया इसके बाद यह जो हमारा पर 3 stitch है तीनों के उपर 3 बना लेंगे यह front post है इसके उपर हमने front post किया इस तरह से तो अब हम यह 7 stitch बनाएंगे साथ बना लिए हमने wrong side से हम फिर से आदा pattern decrease करेंगे साथ बनाएंगे पट्टी के साथ हमने बना लिए देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ इसके बाद हमने यह back post बनाया अब हमने फिर से आदा pattern decrease करना है यह जो हमारे तीन stitch है यह हमारा आदा pattern है यह हम पर 6 थे तीन हमने यहाँ पर आदा decrease किया है तीन हम यह decrease कर देंगे तो यह मैंने back post बनाया है अब यह विले तीन चोड़ देंगे तो इसके बाद next बार पास फिर से back post है तो अब मैंने दो back post बनाया है साथ साथ दो back post बनाया है जब हम right side आएंगे फिर दो back post के उपर दो front post बनेंगे क्योंकि right side से हमको decrease नहीं करते इसके बाद मारा वही pattern है जहाँ पर भी यह हमारे पास 6 स्टी चाते हैं वहाँ पर उनके उपर हम 4 double कुशे बनाते हैं देखें इस तरह से देखें एक, दो, तीन, चार तो अब मैं फिर से यहां तक आऊंगी और यहां से फिर से बनाके नेक वली साइड आपको आके मिलूंगी और यहां पर मैं 6 बना लूंगी फिर से देखें नेक वली साइड आ गए हम 6 बना लिए मैंने 6 बनाने के बाद यह जो हमरे पास 2 front post है, इनके उपर front post करेंगे कोई stitch decrease नहीं करेंगे इस बार हम इसके बाद यह साइड बना लेंगे पट्टी के फिर से हम साइड बना लेंगे पट्टी के इसके बाद हमने पहले वाला जो हमारा back post है उसके उपर मैंने back post किया मैंने आपको बताया है जो हमारा एक pattern होता है यह हमारा 6 double crochet यह है और एक हमें front post होते है तो है एक पूरे pattern को हम तीन वार decrease करते हैं मतलओ एक वार आदा करते हैं फिर next में आदा करते हैं फिर हम यह front post को decrease करते हैं थ्री steps में हम decrease करते हैं तो अब हमने यह वाला जो एक हमारा ने जहींगे back post बना लिया हमने यह जो हमारा backpost है इसको हमने अब skip करना है मतलब इससे हम decrease कर देंगे यहाँ तक मैंने 7 बनाए है ठीक है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 उसके बाद backpost किया उसके बाद यह वाले backpost को skip करेंगे decrease करेंगे मतलब फिर हमने यहाँ पर यह जो 6 stitch है इनके उपर हमने 4 बनाने है जैसे हम pattern में बनाते ही है आगे उसी तरह से बनेगा तो इस बार हमने wrong side से यह एक हमने stitch यहाँ पर नहीं बनाए तो अब मैं फिर से यहाँ तक आऊंगे तो यहाँ से बनाकर फिर हम neck वाली side आएंगे neck वाली side आगे तो अब यह हमारी देखे right side है right side से हमको stitch decrease नहीं करते तो यहाँ पर हमने 6 stitch बनाए इसके बाद हमने यह जो एक बनाया था front post इसके उपर हम front post बना लेंगे सेम उसी तरह से last में भी हमने एक बनाया था उसके बाद right side से हमने फिर से एक बनाया तो अब यह साथ बनाएंगे और इस साइड से भी मैं साथ बनाके wrong side से आपको दिखाती हूं यह देखिए wrong side से मैंने साथ बना ले है अभी देखिए आप दो हमारे पूरे पूरे पैटरन डिक्रीज हो गए है एक यह हो गया और एक यह हो गया तो अब आदा पैटर में अभी और डिक्रीस करूंगी ठोटल में नेक वली साइड़ ऐ पैटरन ड Two and Half पैटरन कम करूंगी अगर आपको न एक कम डिक्रीज करने है तो आप कम भी कर सकते है दो पैटरन करके उसके बाद आप जैसे यह हमारा पैटर्न है इसके उपर सेम ऐसे ही बनाते जा सकते हैं तो अभी मैं आदा पैटर्न और डिक्रीज करूंगी पहले हमने यह बना लिया बैक पोस्ट सेम उसी तरह से एक तो तीन छोड़ देंगे नेक्स्ट वाले जो तीन है वहां पर मैंने बना लिया इसके बाद यहां पर चार बनेंगे बहुत असान है इसकी घटाई मैंने जो बनाई है बहुत इजी है यह देखे इसके बाद हम यहां तक आएंगे फिर वापिस नेक्साइट आकर यहां पर आपको दिखाती हूँ तो नेक्साइट फिर से आगे हम यहां पर तीन है तीन के उपर तीन बना लेंगे कोई स्टिच डिक्रीज नहीं करेंगे आदा पैटरन मेरा और डिक्रीज हो गया तो टू एंड हाफ मेरे हो गए है नेक्साइट डिक्रीज तो अब आप देखे टू एंड हाफ पैटरन मैंने डिक्रीज कर दिये हैं उपर मेरे पस एक और दो कम्प्लीट है और यह आदा पैटरन है यह आगई इसी तरह से तीन के उपर तीन बनाते जाएंगे हाफ पैटरन है जी धाई मैंने यहां पर कम किया देखे एक यह दो और यह आदा पैटरन धाई इस साइड कम किये हैं टू एंड हाफ टू एंड हाफ ऊपर बचे हैं तो यह हमारे पास पांच हो गए टोटल हमारे पास देखिए एक तो तीन चार पांच छे साथ थे तो पांच यह होगे मैंने आपको बताया एक पैटरन हमने यहां पर नहीं करना इसी के ऊपर बनाते जाएंगे यह आपकी च्वाइश से अगर आप चाहते हैं तो यह हाफ पैटरन भी नेक वाली साइड कम कर सकते हैं अगर आपने ऊपर यह चीज कम रखनी है अब यह अब देखेंगे तो यह देखें यह साड़े पांच छे के करीब है अगर आप उपर से यह शोल्डर के जो स्टिच है कम रखना चाहते हैं तो आधा पैटरन अपने एक वाली साइड और डिक्रीज कर सकते हैं अब इसके बाद मैंने रोंग साइड से भी कोई स्टिच डिक्रीज नहीं करना क्योंकि मेरे हिसाब से डिक्रीज कंप्लीट हो गई है यह साथ मैंने देखे बना लिए इसके बाद हमने यह बैक पोस्ट किया जो पट्टी के साथ वाला बैक पोस्ट है इसके बाद यह तीन है क्योंकि अब हमने स्टिच डिक्रीज नहीं करने तो हर बार यहां पर मैं तीन के उपर तीन बना लूँगे राइट साइड से भी और रॉंग साइड से भी इसके बाद यह हमारा बैक पोस्ट है इसके बाद यह चे के उपर जो हम चार स्टिच बनाते हैं वो बनाएंगे तो armhole वाली side जाएंगे फिर वापिस neck वाली side आके मैं आपको दिखाती हूँ neck वाली side देखिए फिर से यह 3 के उपर 3 बना लेंगे कोई stitch decrease नहीं किया मैंने wrong side से भी नहीं किया और right side से भी नहीं किया तो इसके बाद जितनी भी आपने रो बनानी है armhole की जितने आपको length चाहिए उतने आप बीना decrease की आगे बना लें अब यह अब देखिए कितनी रो हमने total बनाई है यहां से दिखे यह हमारा यह दिखे यह तीन है जो हमने छोड़े हुए यह हमारी first row है decrease की यह बनी एक दो तीन चार पांच छे साथ ताट नो दस ग्यारा भारा तेरा चोड़ा पंदरा सोला 16 row मैंने बना ली है तो armhole की length त्यार होने तक मैं और बनाऊंगी same तो आगे मैं फिर बना के आपको दिखाती हूँ same इसी तरह से continue करते हुए आगे जाएंगे तो यहां पर देखे 20 row मैंने बना ली है 20 काउंट कीजिए यह हमारी आमhole वाली साइट काउंट कीजिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा भारा तेरा चोड़ा पंदरा सोला सत्रा अठारा उन्निस पीस 20 अब चाहें तो यहां पर दो रो और बना सकते ह हैं क्योंकि अभी यहां पर हम जब हमारी सारी जैकट कंप्लीट हो जाएगी तो जैसे यहां पर पट्टी आई है यहां पर भी हम एक रो बनाएंगे तो उससे आमhole और थोड़ा चोटा हो जाएगा तो अभी मैंने धागे को काट नहीं किया है थोड़ा सा धागा चोड़ लूँगी क्योंकि अगर मुझे जरूरत पड़ी तो मैं दो रो यहां पर और बना लूँगी अगर मुझे यह आमhole के लेंद कम लगी यह देखिए यहां पर देखिए यह तीन तीन डबल कुशे वा लिए उसके वाई यह चेस्टीच है तो आज हमने इसका फर्स पार्ट कंप्लीट किया है जो इसका सेकंड पार्ट है वो कल अपलोड हो जाएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें थैंक यू